Hello students, welcome to my channel Kriti's coding. C language की इस सीरीज़ में आपका स्वागत है। आज के इस सीरीज़ में हम आपको डिसीजन विथ switch case के बारे में बताने वाले हैं, यानी switch case क्या है इसके बारे में बताने वाले हैं। इसके पहले वाले वीडियो लेक्चर में हमने आपको डिटेल से बताया था केस कंट्रोल के बारे में और उसका फर्स्ट टाइप switch case के बारे में आज डिस्कस करने वाले हैं। तो switch case में क्वेश्चन है हमारा डिस्कस करने के लिए, what is switch case and how to use switch case. ये जितने भी नोट्स मैं दे रही हूँ ये बहुत ही इम्पोर्टेंट। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है what is switch case. Switch case क्या है? स्विच एक कीवर्ड है। हम जानते हैं हमारे सी कंपाइलर में, सी प्रोग्राम में 32 कीवर्ड्स है, उसमें से एक कीवर्ड से हमारा स्विच, स्विच एक कीवर्ड से ये कंट्रोल करता है, अलाउ करता है डिसीजन लेने का, नंबर ऑफ चॉइस, मतलब हमारे पास नंबर ऑफ चॉइस होना चाहिए, उसमें से हमको कौन सा स्टेटमेंट एग्जीक्यूट कराना है वो switch case कंट्रोल करता है। ओके, मतलब बोलने का मतलब है कि हम फर्स्ट में एग्जांपल दिए थे कि जैसे हमको कोई प्लेस जाना है घूमने के लिए, तो वहाँ पर जितना भी नंबर ऑफ चॉइस रहेंगे वो वहाँ पर प्लेस का ही चॉइस रहेगा, हमारा यहाँ पर व्हीकल का चॉइस नहीं रहेगा। अगर हमको कहीं ट्रैवल के लिए जाना है, अगर हम व्हीकल का चॉइस कर रहे हैं कि हमको कौन सा गाड़ी पकड़ के जाना है, फ़्लाइट पकड़ के जाना है या फिर ट्रेन पकड़ के जाना है, तो वहाँ पर ओनली ऑन मेरा ट्रैवलिंग का चॉइस रहेगा। अगर हमको कौन सा प्लेस विजिट करना है तो हमारा प्लेस का ही चॉइस रहेगा। वैसे ही केस, switch case में हम लोग का चॉइस एक ही टाइप का रहता है, या तो वो कैर टाइप का हो, इंट टाइप का हो, बट चॉइस जो है एक ही टाइप का होगा और उसी में से हमको सेलेक्ट करना है कि हमको कौन सा चॉइस लेना है, कौन सा चॉइस एग्जीक्यूट कराना है। तो ये हमारा काम करता है switch case. इफ एल्स के जैसा ही है but switch case same type का चॉइस में काम करता है, बट इफ एल्स क्या करता है वो डिफरेंट टाइप का भी चॉइस में काम करता है। तो switch case हम अच्छे से जान चुके हैं। What is the definition? The control statement that allow us to make decision from the number of choice is called switch. मतलब कि नंबर ऑफ चॉइस है मेरे पास, उसमें से जो डिसीजन लेने का काम करता है वो हमारा switch case कहलाता है। ठीक है, और मोर करेक्टली अगर कहा जाए तो क्या कहा जाए कि switch case डिफ़ॉल्ट, ये switch case डिफ़ॉल्ट ये तीन स्टेटमेंट है। मतलब एक switch case है जहाँ पर हम ब्रैकेट के अंदर, आप इसका जनरल फॉर्म देखेंगे तो अच्छे से समझ में आएगा। जनरल फॉर्म देखिए, स्विच के अंदर ब्रैकेट के अंदर यहाँ एक्सप्रेशन लिखाएगा कि हमको कौन सा वैल्यू लेना है, या इंटीजर वैल्यू और कैर वैल्यू ही ले सकते हैं, फ्लोट वैल्यू यहाँ पर एग्जीक्यूट नहीं करेगा। फिर उसके बाद केस एक अलग स्टेटमेंट है, जो वैल्यू हम यहाँ पर लिए हैं जो इंटीजर टाइप लिए है तो यहाँ इंटीजर टाइप वैल्यू केस के बगल में लिखाएगा। अगर यहाँ पर कैर टाइप में लिए है तो कैर टाइप वैल्यू केस के बगल में लिखाएगा, ठीक है। और एक डिफ़ॉल्ट स्टेटमेंट होता है। अगर ये वन टू थ्री तीनों केस में से अगर कोई भी स्टेटमेंट सेटिस्फाई नहीं किया, एग्जीक्यूट नहीं किया, हम कोई भी स्टेटमेंट को रन नहीं कराए, तो वो डायरेक्टली डिफ़ॉल्ट में आएगा और डिफ़ॉल्ट के नीचे जो स्टेटमेंट है वो रन कर जाएगा। तो यही तीन है मेरा switch case and default statement. Okay, ये switch case and default statement statement. Since these three keywords are together to make up a control statement. एक ही स्टेटमेंट को कंट्रोल करने के लिए ये तीन कीवर्ड्स का ज़रूरत पड़ता है। कैसे तीन कीवर्ड्स का ज़रूरत पड़ता है? स्विच में हम लिखते हैं कोई भी कैर, हमको कौन सा केस को रन कराना है और वही केस को जो हमको रन कराना है वही हम केस में लिखते हैं। अगर कोई वैल्यू रन नहीं किया तो हमारा कंट्रोल अपने आप डिफ़ॉल्ट में आ जाता है। तो इसीलिए एक ही स्टेटमेंट को रन करने के लिए ये तीन हो कीवर्ड्स की ज़रूरत होती है। तो switch case को हम अच्छे से समझ गए। अब उसके बाद हम आ जाते हैं how to use switch case. Switch case का यूज़ हम सी कंपाइलर में, सी प्रोग्राम में किस प्रकार से कर सकते हैं और इसका बेनिफिट क्या है, ठीक है। तो वही हम कोई भी सेम टाइप का अगर कंपाइलर को रन करा रहे हैं, कोई भी सेम टाइप का केस को अगर हम चूज़ कर रहे हैं तो हम switch case का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो integer expression following the keyword switch is any C expression that is yet integer value. अगर इंटीजर हम वैल्यू लेते हैं स्विच में तो केस में भी हमको इंटीजर वैल्यू लेना पड़ेगा, जो कि हम आपको पहले बोल चुके हैं यहाँ जनरल फॉर्म में कि अगर हम कैर वैल्यू लेते हैं तो स्विच में तो हमको केस में भी कैर वैल्यू लेना पड़ेगा। तो यानी कि कैर और इंटीजर वैल्यू ही हम switch case में ले सकते हैं, फ्लोट वैल्यू को नहीं लिया जा सकता है। It could be an integer like as one two three expression that evaluate an integer. Okay, ये लाइन से आपका क्लियर हो चुका है। If the all case statement will be run automatically then default statement will be run. अगर कोई भी will not be run, will not be run होना चाहिए यहाँ पर, यहाँ पर एक स्टेटमेंट मेरा छूटा है, will not be run. अगर कोई भी स्टेटमेंट रन नहीं करता है तो डायरेक्टली मेरा स्टेटमेंट डिफ़ॉल्ट केस मेरा रन कर जाएगा, ठीक है। अब हम जनरल फॉर्म को फिर से देख लेते हैं। जनरल फॉर्म क्या है मेरा, switch case से स्टार्ट हुआ है, यहाँ इंटीजर एक्सप्रेशन लिखाएगा इस ब्रैकेट के अंदर, फिर उसके बाद आपका केस आएगा, A one case, two case, three case, फिर उसके बाद केस के नीचे स्टेटमेंट जो कि आप इस एग्जीक्यूट कराना चाहते हैं, फिर उसके बाद आता है डिफ़ॉल्ट केस। हर एक एक्सप्रेशन में डिफ़ॉल्ट केस बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अब हम आ जाते हैं कोडिंग में। switch case का एक कोडिंग की सहायता से देख लेते हैं कि हम किस प्रकार से उसको इम्प्लीमेंट करते हैं। तो हम कोड ब्लॉक्स में आ जाते हैं।
तो हम कोड ब्लॉक्स में आ चुके हैं, यहाँ पर एक सोर्स फ़ाइल जनरेट कर चुके हैं केस वन नाम का, एक्सटेंशन डॉट सी से हम सेव कर चुके हैं। अब हम हैच इंक्लूड से स्टार्ट करते हैं। तो हमने यहाँ पर सोर्स फ़ाइल बनाया है हैच इंक्लूड से, यहाँ पर प्रोग्राम एंड एंट्री किया है प्रोग्राम का। तो हम यहाँ पर switch case में क्या प्रोग्राम बनाने वाले हैं? हम प्रोग्राम बनाने वाले हैं कि हमको कोई नंबर, दो नंबर को ऐड करवाना है और ऑड और इवन हमको कैलकुलेट करना है। अगर ये दो केस हम लिए हैं और एक केस लिए हमको एग्जिट करना है, और अगर ये तीनों केस में से कोई केस भी रन नहीं करता है तो डिफ़ॉल्ट स्टेटमेंट हमारा है, ये डिफ़ॉल्ट स्टेटमेंट रन कर जाएगा। यानी पहले हम, हमने वन केस वन लिया है, केस टू लिया है और केस थ्री लिया है, तीन केसेस हमने यहाँ पर लिया है। और स्विच में हमने चॉइस वेरिएबल लिया है इंट टाइप का, क्योंकि यहाँ चॉइस क्या है, परसेंट डी टाइप का, और परसेंट डी हमारा इंटीजर टाइप का होता है। तो हमने इंट वेरिएबल में इंट वेरिएबल क्या माना है, चॉइस माना है, ए माना है, बी माना है और एस माना है, जहाँ पर हमको समेशन करवाना है। इंटर द चॉइस, पहले हम चॉइस को इंटर करेंगे, मतलब बहुत सारे चॉइसेस हैं हमारे पास, हम जिस चॉइस को एंटर करेंगे वो हमारा केस में काउंट होगा। यानी अगर हम चॉइस वन एंटर करते हैं तो हमारा केस वन रन करेगा, यानी हमको इंटीजर को रन करवाएगा, मतलब दो गो वैल्यू को सम करवाएगा। अगर हम केस टू एंटर करते हैं तो हमारा यहाँ पर क्या ऑड और इवन वैल्यू कैलकुलेट करेगा। अगर हम केस थ्री एंटर करते हैं तो हम डायरेक्ट मतलब कि एग्जिट कर जाएंगे, ठीक है। अगर अगर केस फोर अगर हमें मान लीजिए एंटर कर दिए, वो भी तो एक इंटीजर वैल्यू है, तो हमारा कोई भी केस सेटिस्फाई नहीं करेगा, वो यहाँ मैच करेगा, नो वन है यहाँ पर, यहाँ टू है, थ्री है, फोर तो कहीं नहीं है, तो डायरेक्ट वो डिफ़ॉल्ट स्टेटमेंट को रन कराएगा। तो अब हम डायरेक्ट देख लेते हैं एक बार कंपाइल रन करके। तो कंपाइल किए पहले हम स्टेटमेंट को, देन रन किए, हमारा प्रोग्राम सक्सेसफुली कंपाइल रन किया गया। हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है, इंटर द चॉइस. अब हमको क्या एंटर करना है, चॉइस को एंटर करना है, यानी हमको केस वन रन कराना है, केस टू रन कराना है या केस थ्री। तो हम मान लीजिए केस वन रन कराएं, वन एंटर किए, एंटर, तो देखिए enter the two number. Case one में हमारा क्या है, enter the two number, enter the two number मांगा है, दो नंबर हम एंटर करा देते हैं, जैसे हम एंटर करा दिए फोर्टी फाइव और क्या एंटर कराए फिफ्टी सिक्स, फिर एंटर किए, देखिए 45 एंड 56 का यहाँ पर समेशन आ गया है 101, यानी केस वन हमारा रन कर चुका है। और switch case एक कंट्रोल केस है, लूप है, इसीलिए ये फिर से यहाँ कर्सर ब्लिंक कर रहा है, यानी हम और भी इनफाइनाइट टाइम्स ये लूप को चला सकते हैं। मान लीजिए हम केस टू एंटर किए तो ये एग्जिट कर गया। अब हम कौन सा केस हम फिर से कंपाइल रन करेंगे, मान लीजिए हम केस, अब इस बार हम एंटर कराए हैं case two, case two enter करवाया है, ठीक है, एंटर एंटर अ नंबर। अब हम एक ऑड नंबर एंटर करते हैं फोर, इवन नंबर एंटर किए फोर देखते हैं रिज़ल्ट क्या देता है। देखिए नंबर इज़ इवन, यहाँ पर नंबर इज़ इवन आ चुका है। अब हम फिर से रन करा के एक बार ऑड नंबर भी देख लेते हैं। ठीक है, कंपाइल रन किए, हमारा प्रोग्राम कंपाइल रन किया। इसके बाद हम फाइव एंटर किए, मान लीजिए odd number, case five enter नहीं, केस तो टू एंटर करेंगे क्योंकि टू में हमारा ऑड इवन चेक हो रहा है, तो केस टू एंटर किए, एंटर एंटर अ नंबर, हम मान लीजिए फाइव एंटर किए, फिर फाइव देखें ऑड नंबर। तो हमारा हर एक प्रोग्राम, हर एक केस सक्सेसफुली रन कर रहा है, यानी ये स्टेटमेंट हम अच्छे तरीक़ा से switch case का कंट्रोल कर सकते हैं। अब उसके बाद हम देखते हैं कंपाइल रन किए, अब हम केस थ्री देखते हैं, हमारा कंपाइल रन वाला स्टेटमेंट ठीक से एग्जीक्यूट करता है कि नहीं। हम केस थ्री यानी कि हमारा डायरेक्ट ये वाला ब्लैक स्क्रीन हट जाएगा। केस थ्री एंटर किए, एंटर, देखिए कुछ भी ब्लिंक नहीं किया, कुछ एग्जीक्यूट ही नहीं हुआ स्टेटमेंट, यानी केस थ्री में एग्जिट स्टेटमेंट है। यही अगर हम अगर हम वन टू थ्री की जगह अगर फोर कंपाइल रन करते हुए फोर अगर हम इंटीजर वैल्यू है, अगर फोर यहाँ एंटर कर देते हैं तो देखिए फोर फोर एंटर के लिए, बट यहाँ पर मेरा कोई भी केस फोर है ही नहीं, यानी कोई भी केस फोर नहीं है, कोई भी चॉइस सेटिस्फाई नहीं किया, यानी हमारा डिफ़ॉल्ट वाला स्टेटमेंट रन करना चाहिए, यानी नो वैलिड नंबर ये वाला स्टेटमेंट रन करना चाहिए। अब हम केस फोर एंटर कर चुके हैं, एंटर, देखिए यहाँ पर मेरा क्या कंपाइल रन किया है, नो वैलिड नंबर, कोई भी वैलिड नंबर यहाँ नहीं है। ये मैच करा के देख लिया, वन है, टू है, थ्री है, फोर तो है ही नहीं, तो फ्रो फोर का प्रोग्राम रन नहीं किया क्योंकि है ही नहीं, और डिफ़ॉल्ट स्टेटमेंट रन कर गया। अब ये प्रोग्राम मेरा सक्सेसफुली हम चार पांच तरीके से दिखा चुके हैं आपको कि किस प्रकार से ये प्रोग्राम मेरा सक्सेसफुली रन कर रहा है। तो आप इसको अच्छे से, ये बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है जिसमें हम सारे चॉइसेस को रन करा के देख सकते हैं, एग्जिट स्टेटमेंट देख सकते हैं, डिफ़ॉल्ट स्टेटमेंट देख सकते हैं। तो आप इसको अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए। और ये जो हमारा नोट्स है ये बहुत ही अच्छे से आप नोट डाउन कर लीजिए क्योंकि एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और वो प्रोग्राम और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये प्रोग्राम ये प्रोग्राम को भी आप नोट डाउन कर लीजिए। ओके, आपको कोई भी प्रॉब्लम हो आप ज़रूर कमेंट कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you students.